हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को बता दें कि UP Scholarship 2022 और 23 के फॉर्म में बहुत सारे छात्र छात्राओं के Scholarship के फॉर्म में एरर आ गया था या कोई भी दिक्कत थी या कॉलेज वाले ने उनका फॉर्म अग्रसारित नहीं किया था, यानी कि फॉरवर्ड नहीं किया था, या उनका अभी तक रिजल्ट नहीं आया था जिसकी पिछले सत्र का, जिससे उनका फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है। तो ऐसे छात्र छात्राओं के लिए एक और मौका दिया जा रहा है, उनके लिए वेबसाइट एक बार फिर से ओपन की जा रही है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि 15 अप्रैल से यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, न्यूज़ पेपर में बताया गया है कि 15 अप्रैल से 15 जून तक एक बार फिर से छात्रवृत्ति का पोर्टल ओपन किया जाएगा। और ऐसे छात्र छात्राओं की संख्या यानी कि जिनका रिजेक्ट हुआ है या कोई दिक्कत थी, उनकी जो छात्रों की संख्या दोस्तों 1 लाख से ज़्यादा बताई जा रही है, जिसका उनको दोस्तों अगली बार भुगतान किया जाएगा। जो कि आप स्क्रीन पर पूरी अपडेट को ध्यान से देख पा रहे होंगे। दरअसल इन विद्यार्थियों ने वर्ष 2022-23 में सभी औपचारिकताओं को यानी कि सभी नियमों को पूरा करते हुए ऑनलाइन आवेदन किया था, लेकिन उनके शिक्षण संस्थानों से या उनका डाटा अग्रसारित नहीं हुआ था, यानी कि यहाँ पे कॉलेज वाले ने उनका कोई गड़बड़ कर दिया था, यानी कि फॉर्म फॉरवर्ड नहीं किया था या कोई तकनीकी कारणवश से उनका डाटा निरस्त कर दिया गया था। उनके हितों के लिए यानी कि उन छात्र छात्राओं के लिए एक बार फिर से पोर्टल ओपन किया जाएगा, जिससे अगले वर्ष वित्त वर्ष में उनका भुगतान किया जा सके। यानी कि आप सभी को बता दें कि इसको लेकर के समाज कल्याण विभाग स्वतंत्र प्रभार असीम अरुण ने कहा है कि किसी भी विद्यार्थी को उनके संस्थान या किसी तकनीकी कारणवश से उनका था यानी कि फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है या कोई भी दिक्कत थी यानी इनका पिछली बार का रिजल्ट नहीं आया था, जो रिजल्ट उसमें नहीं भरे थे उनकी वजह से फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, उन सभी छात्र छात्राओं के लिए एक बार फिर से मौका दिया जाएगा और दोस्तों उन सभी छात्र छात्राओं को अगले वर्ष उनका भुगतान कर दिया जाएगा। तो आप सभी के लिए अच्छी खबर है। दोस्तों इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा और UP Scholarship से जुड़ी हर जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को जरूर दबाइएगा और comment करके जरूर बताइए कि आप सभी का Scholarship अभी तक आया है या नहीं आया है।